सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताके कोई खबर रहना जाएं बाएं टाके कोई धित्छा बाएंदी अ में यख़णित्न आपास्पथ्पयाँ है असलाम अलेकों वियूर्ज आप देख रहे हैं तब्दीली और मैं हूँ आपके साथ अमीर अबास आज डेड़ घंटे पर समात मुश्तमिल थी जॉइंट इंवेसिगेशन टीम के रिपोर्ट पर सिंध मेगा मनी लॉंडरिंग स्कैनल से मुतालिक सुप्रीम कोर्ट में और आज सुप्रीम कोर्ट ने केस को डिस्पोज आफ करके नाप को भेज दिया है ताके इस केस का ट्राइल किया जा सके और दो महीने की मौलत दी गई है जैसे छे हफ़ते की मौलत दी गई थी नवाज शरीफ साब केस में सुप्रीम कोड की जारिब से नैप को और इस केस में दो महीने की मुलत दी गई है नैप को इस केस का मुक्तसर एहवाल आज की समाद का आपके सामें रखते हैं ये केस शरू हुआ साड़े नौ बजे के बाद तो रॉस्ट्रम पर सबसे पहले खौजा तारिक रहीम एडवोकेट तश्रीफ लाए जो के बेरिया टाउन को की नमाइनगी कर रहे थे जब वाये तो नोने अपने दलायल देना शुरू किये, उन्हों ने जीरिटी रिपोर्ट पर सबसे पहले एतरास किया तो जस्टिस एजास उलैसन ने रिमार्ग्स दिये कि जीरिटी ने जो हकाइक देखे उन्हें रिपोर्ट किया उन्होंने वकील खौजा तारिक रहीम को मखातिब करते वे कहा कि यहां कोई मुकदस गाए नहीं है वकील तारिक रहीम साब ने कहा कि ऐसी बातों से पंडोरा बाक्स खुलेगा जिस पर चीफ जस्स तरह माक्स दिये कि हम सब के पंडोरा बाक्स खोल रहे हैं Chief Justice आप ने मलिक रियास के वकील से मखातिब होते वे कहा कि आप सब के सदरों पर ये सवार है कि किसी तरह मलिक रियास को बचा कर ले जाएं क्या हम मलिक रियास को मुलक के सबसे इमानदार शक्स होने की सनथ दे दे मलिकुर्यास का मौमला पहले ही अमलद्रामद बेच डेख रहा है हमें मजबूर्व ना करें कि हम अमलद्रामद बेच आज ही बुलाएं और हुकम डें कि मलिक रयास को गिरफ्तार किया जाए का ये तरीका कार है कि एक बड़े आदमी को बचाने के लिए सारी टीम आ जाती है सारे ऐसे कहते हैं कि जैसे मलक र्यास मासूम हो खाजा तारिक रहीम के बाद ओमनी ग्रुप के वकील मुनीर भटी रोस्टरम पर आए और उन्होंने अपने दलायल चुरू किये मुनीर भटी ने फाजल बैटस को मخاطب करते हुए कहा जैारी टी रिपोर्ट हकाइक के बरक्स है जैरी टी ने अपने खिएराबात से तजावस किया जैरी टी रिपोर्ट बद्नियती परमपनी है जैरी टी रिपोर्ट ने अदालت को जो तासुर दिया वो सही नहीं जिस्टिस एजाजुलाइसन ने ओमनी ग्रूप के वकील मुनीर भटी को मुखातिब करते हुए कहा बटी साहब ओमनी ग्रूप ने मिल मुफ्ट में तो नहीं ली थी मिल खरीदने के लिए पैसा कहां से आया था वकील ओमनी ग्रूप मुनीर भटी ने कहा हमें मिल अदालत के फैसले से मिली जिस पर जिस्टिस एजाजू लैसन ने फिर सवाल किया भटी साहब मिल की खरीदारी के लिए पैसे का जरिया क्या था वकील अमनी ग्रूप ने कहा जियाटी रिपोर्ट में ट्रैक्टर सबसिडी के हवाले से भी मेरे ग्रूप के बारे में गलत बात की गई जिस पर जिस्टिस एजाजू लैसन ने जवाब दिया भटी साहब जियाटी रिपोर्ट के मताबिक आपने ट्रैक्टर की खरीदों फरोग सिर्फ काख़ों में जाहर की जबकि असल में ट्रैक्टर ना खरीदे गए और ना ही बेचे गए जिस्टिस एजाजू लैसन ने ओमनी ग्रूप के वकील मुनीर भटी से सवाल किया क्या आप जानते हैं कि पैसे की लेरिंग किसे कहते है मुनीर भटी ने जवाब दिया जी नहीं जिस पर जिस्टिस एजाजू लैसन ने रिमाक्स दिये तो फिर आप दलाईली क्यू दे रहे हैं चीफ जिस्टिस साब ने ओमनी ग्रूप के वकील मुनीर भटी को मुनीर भटी को मुखाब करतेवे कहा नहीं देना चीफ जस्टिस से रिमाक्स देते वे कहा कि इतना मवाद आने के बाद क्या कोई केस को बंद कर सकता है ओमनी ग्रुप के वकील मुनीर भटी ने जियाइटी रिपोर्ट की कुछ मुद्रिजात पढ़ कर सुनाए तो जस्टिस एजाजो लेसन ने फौरण कहा मिस् का शाकसाना है और ये सब ओमनी ग्रुप से मिलते हैं और ओमनी ग्रुप सियासदानों से मिलता है इस सारे मौमने में ऐसा मिकसर किया है कि इसकी लस्सी बन गई है ये फरमाया था चीफ जस्टिस सामने ओमनी ग्रुप के वकील मुनीर भटी के जियाटी रिपोर्ट को नज कर दिया जाए जिस्टिस अजाज उलहसन ने उस मौके पर फर्माया जियाटी का दायराकार सिर्फ जाली अकाउंट्स तक की महदूद नहीं था बलकि जयाटी ने तमाम मजरिमाना मामलात की तहकी करना थी एक इस केस में ये देखना होगा कियोमनी ग्रुप बहरिया टाउन और स्यासतदानों का आपस में कोई गट जोड साबित होता है ये नहीं उसके बाद फिर अनवर मजीद के वकील शायद हामिद साहब रॉस्टर पर आये शायद हामिद साहब ने अदालत से दर्खास करते हुए कहा सुप्रीम कोर्ट ने इस मुकदमे की सुस रवी पर ये तफ्टीश हो गई है लहाज़ा इस केस को नमता दिया जाए जिस पर चीफ जस्टिस ने कहा क्या हम इतने सादा हैं हम इस केस को मंत की अंजाम तक पहुँचाएंगे नामजद मुल्जमान इस बात को क्यों नहीं समझते कि उनके पास क्लियर होने का मौका है जाली अकाउंट्स खोलते रहे क्या पैसे फरिश्टे डालते और निकालते रहे आखर इन जाली अकाउंट्स से कौन मुस्तफीद होता रहा जाली अकाउंट्स का चार्ट देखें जरा जो स्पिन हो रहा था ऐसा तो स्पिनिंग मिल भी नहीं कर सकती क्या ये पैसा आप प आठ आठ करोनों पे क्या फरिष्टे डाल गए चीफ जिस्टिस ने अन्वर मजीद के वकील शायद हामिद से मुकालमा करते हुए कहा अमरीका और दुनिया के कई मुलकों में शायद मुकदमा कतल में जमानत मिल जाए लेकिन ऐसे वाइट कॉलर क्राइम्स में जमानत नहीं मिला करती हमारे पास काफी मबाद है और हमें देखना है कि मौमला नैप को भेजा जाए या नहीं जल्द दूद का दूद और पानी का पानी हो जाएगा लहाज़ा दूद का दूद और पानी का पानी का पानी करने के लिए मौामला आज नैप को भीज़ दिया गया है मेरे साथ मौजूद है इसलामबाद स्टूडियो में पाकस्तान के सीनियर पॉलिटीशन सेनेटर अन्वर बेग साथ आपको बहुत शुक्या साथ उनके साथ तश्रीफ रखते है साथ जजज माहर आइनो कानून कालमा हुआ वकला और जजजेस के दर्हें कहा देखते हैं अभी केस कैसे खत्म होगा देखें यह केस जो है इसके थोड़े से जो एविंट्स हैं वो मिलते जुलते हैं यह पिन्यमा लीग के कैसिस के साथ पिन्यमा लीग तो ख arrange to उसमें आफशोर कंपनीज और जिसमें पाकिस्तान में भी जो भी हुआ आपके सामने है ये थोड़ा से इसमें फर्किया है कि इसकी तफ्दीश जो है दोजार पंदरा में FIA ने शुरू की थी इनजारी अकाउंट्स की ये अपने पेस में चल रहा था कि इसमें सुप्रीम को पाकिस्तान को खुद तजवीज दी क्योंकि एक बहुत बड़ा स्कैम है इसमें बहुत सारे कॉमपनेंट्स इन्वाल है लाजा इसमें एक वसी बन्याद जो है वो जॉइंट इन्वेस्टिगेशन टीम बना दी जाए जो कि सुप्रीम कोड़ा पाकिस्तान ने बना दी उन को टर्मस ऑफ रेफरेंस दिए गए उन्णे उन टर्मस अफ रेफरेंस के ओपर तफ़्टीश करकी उसके रिपोर्ट दे दी है जिसके ओपर जितने स्टेक होलडर्स हैं आसब जरदारी साह्भ हैं, अमनी गॉ璃फैंd इगर बाकिगे हैं, उन्हों ने अपना अपना उसम वो ताफ़जात या अपने अबजेक्शन उसमें फाइल कर दिये हैं और आज वो कमसकम उसके एक स्टेश तो कम्प्लीट हो गई कि जाएटी की रिपोर्ट से इत्मिनान करते हुए सुप्रीम कोड़ा पाकिस्तान ने उसको इन्वेस्टिगेशन के लिए नेशनल अकाउंट इमिलिटी बियूरो जो है वो जो जो जाएटी की रिपोर्ट है उसको एक रहनमा असूल बनाते हुए वो जहां-जहां पे वो लीड्स दे रहे हैं उसको फॉलॉ करते हुए वो इसकी तफ्तीश करेंगे तफ्तीश में जाहर है कि जतने स्टेक होल्डर्स हैं जतने मुलज करते हुए तो उसके बाद जब वो इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट हो जाएगी तो उस पर मबनी जो है वो एक रेफरेंस एक या दो या जितने रेफरेंसेज बनते हैं वो मतलका काउंटिबिलिटी कोर्ट में जमा करा दिये जाएंगे लेकिन इसमें एक चीज़ देखनी जरूरी है वो ये है कि क्या दोराने इन्कौाइरी या इन्वेस्टिगेशन जो अभी शुरू हो चुकी है नैब जो है क्योंकि चेर में नैब के पास दफ़र चौबीस के तहत ये हासिल है उनका सवाब दीदी एक्तियार है कि वो इन्कौाइरी और इन्वेस्टिगेशन के तोरान किसी को भी जो है वो उसके गरिफतारी का होकम जारी कर सकते हैं हमने देखा कि मियानवाश श्रीफ साब के केस में उनों ने ये अपना इक्तियार इस्तमाल नहीं किया लेक को भी जो मियानवाश श्रीफ साब को दी कि वो इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट करने के बाद रेफरेंस फाइल करेंगे और इन तमाम मुल्जमान को अकाउंटिबिलिटी कोर्ट के रह मुकर्म पर छोड़ देंगे उसमें एक फर्क है मियास साब के और इस केस में वो मैं जरा आप ही से सिल के आगे पूछूँगा सेनेटर अनुर्बेक साब सर छे हफते दिये गए थे सुप्रीम कोड की तरफ से पैनुमा स्केंडल में नैप को लेकिन वो छे हफतों का मौमला एक साल से भी ज्यादा ले गया और आठ दफ़ा एक्स्टेंशन दी गई तेंक यू फो हैंगे नीए शो मैंनी समझता कि यह हमारी जिंदगी में इसका फैसला आएगा और जब हमारी मरने के बाद आएगा तो यह सब आपकी जिंदगी में इन्शा आला और यह सब लोग वैसे बड़ी हो जाएंगे और यह दुबारा हुकमरानी करेंगे कुछ नह अपका इसे होगी है अब रिकार्ड होगी आपके से अपकी आप इंटीशन आपका कह रहा है आपके पास को ख़बर है यह किस तरह से आपके से आपके सुने मुझे वित अल्डू रिस्पेक्ट तो इओनर बल्सुप्रीम कौर्ट बाद यू रिस्पेक्ट I'm not a lawyer by profession पट थ रहा एंड एस चीफ मिनिस्टर मुराद अली शाहरा पैसा वहां से फ्लो हुआ और फिर यह जो कुछ हुआ जो हुआ आप उनको जिया वो इसीयल से निकाल रहे हैं और जियाटी से बीटी से भी निकाल लिए नो आइड नो यह कानून क्या कहता है शाहसा बेतर समझाएंगे हमें पर मेरी समझ में नहीं आया जो प्रिंसिपल बंदा है इसमें इन्वाल्व जहां से यह पैसा शुरू होता है उस तो यह नहीं उसका कुछ होगा यहां पे यू नीड अ मैड मैन अ मैड डिक्टेटर जो कोई कॉंप्रोमाइस पॉलिटिशिंस के साथ नहीं करे और यह कहे के जी मैं दस साल इधर बैठा हूं कोई एलेक्शन नहीं होगा और रूथलस अकाउंटिबिलिटी करे यह कोटों क देखें आजकल के कानूनों के हिसाब से किसी को कुछ नहीं होगा सब बार निकलाएंगा आस्ते-आस्ते वही देखें शाह साब को ज्यादा बेथर पता होगा नैप के पास प्रोस्टेकूटर की जो क्वालिटी है वो माशाला आइम सॉरी टू से इस जो नैप का बच्छे को उसका नाम बालूम होना चाहिए था लॉयर है वो जाके केस प्रोफाइल वो करेगा वो कभी कोट गया ही नहीं है वो पाकिस्तान ट्रिकेट बॉर्ड के अंदर लीगल अडवाईजर था पीमल गर्वर्मेंट ने उसको लगवाया था यहां उसका क्या इंपुट होगा भाई मुझे आप समझाएं तो सही एव इवर सीनें यू है नोट इवन प्रॉबरी सीन जेंटलमेन माशाला उनकी काफी एज है रिटायर्ड जैज है जो ब्रीफ कर रहे हो किसी केस के ऊपर प्रोग्रेस बता रहे हो कभी लें यह हाई प्रोफाइल केसिज हैं यह के इसको तो प्रोसेक्यूटर जैनल खुद लीट करें जाके आपने वो जूनियर्स को बेजा हुआ है और उसके बरक्स जो लॉयर्स खड़े में हैं वो कंट्री के टॉप नॉच लॉयर्स हैं वो ऐसा स्पिन देंगे इनको पता भी नी चाहाँ ना काउंड लेके जर्दारी साहब लाम देता हूं वो माशाला बहुत इंटेलिजेंट आदमी हैं यू गाइस कांट गे इम यू गाइस कांट गे इम पीरिएट अब देखते रहिएगा क्या होगा इम सॉरी तुस मेक इस स्टेट्में बट इस परसूनली फिल कि नहीं इस गॉर्टर साहब जो आप्टिमिजम है ये पैसिमिझम है सेनेटर साब का बट उनका जो एकस्पिरियंस इतना लोंग लास्टिंग लोंग सर्विंग उनकी रजजर में आपको का इस बाइपास कर करे जो क्रूख्स हैं जो डिर्टी नेक्सिस है, इस मुलक में करॉप्शन का, उसमें कॉर्परेट वर्ल्ड बिस्निस इंपायर्ज, उसमें लॉयर्ज, उसमें पॉलिटेशन, उसमें बिरोक्रेट्स, उसमें कुछ और रोग, उस नेक्सिस को अगर आपने हैमर करना है, तो आपको कोई मैड मैन च खजाएं तो जरूर मिल जाएंगी लेकिन उससे और बड़े माशरे में सुसाइटी में पॉलिटिक्स में प्रॉब्लम्स क्रियेट होती हैं ये दुरस्त है कि जो वाइट पॉलर क्राइम है उसको डील करना इतना आसान नहीं होता अब ये है कि जो मामला नैब के पास गया है वो इन्वेस्टिकेशन में दो महीने का मारजन है जिसमें एक कहना चाहिए दोबारा उस पे नजर डाली जा सकती है और जो अक्यूजड हैं जो शोर मिचा रहे हैं उनके लिए भी एक अपरचुनिटी हो जाती है अपनी सफाई पेश करने की उसके बाद पिर अगर नैब स के अंदर लगना जरूरी है क्योंकि अगर आप जल्दबाजी से काम ले तो उसके भी मसाहिल खड़े हो जाते हैं ये बैलन्स किस तरहां क्रियेट किया जाए ये सबसे बड़ा चैलिंज है और माजी के तजर्बे की रोशनी में तो नाउमीदी हमें समझ में आती है क्योंक ये जरूर फाइदा आपको नजर आएगा कि जो अकाउंटेबिलिटी का करॉप्शन के खिलाफ मामला चल रहे हैं कुछ लोगों को सजाएं मिली हैं और इसके इसकी वज़ा से बहुत से अच्छे लॉयर्स पैसा भी खूब कमाते हैं उससे कमसकम एक थोड़ा सा डिटरें वज़ा कि वज़ा हैं नवाच शरीफ साहब के केस में और इस केस में एक फरक यह है जो बहुत सारा इवड़ेस यह प्रॉप्ली के ऽुदिए हैं तो यहां पर एवटनस का जाया ओजानार यहां पर विटिस को नुक्स á susceptor के अब्रॉपॉट है और पराटी के उन्युक्स गिरिफतारी की बात की थी तो शबाश शरीफ साब को नहीं इस लिए किया था है यकीन जब government होती है और government से related record होता है तो उस में उसकी temper होने में या उसको किसी तरीके से उसमें गड़बड होने के चांसे जरूर होते हैं ये अब नैब ने देखना है कि वो क्या उनके पेशे नजर ऐसी कुछ सुरते हाल है कि उसमें एक मैसिव लेबल पे इसमें गरिफ्तारिया की जाएं लेकिन असल question ये है कि अभी जैसे रॉक्टर हसनास्वी साब ने भी कहा कि इसमें कोई शक नहीं है कि क्रॉप्शन जो है उसका एक बहुत बड़ा मैनेस है उसको हमें आइरन हैंड से डील करना है लेकिन उसमें जो procedures हैं वो भी adopt करने जरूरी होते हैं क्योंकि अगर कुछ मामनात इंतहाई तेजी और उजलत में हो जाएं तो उसमें बहुत सारे procedures जो हैं वो compromise हो जाते हैं जो कि मुल्जमान को उसका फाइदा पहुचता है तो जहां तक मौझूदा investigation का तालूँ कि मैं सेनेटर बेक साब से बिलकुल इतिफाक करता हूँ कि ये एक बहुत बड़ा sophisticated white collar crime है कि जिसमें बहुत ज्यादा expertise की जुरूरत है investigation में भी प्रॉस्टिकेशन में भी खुद जायर टीर की रिपोर्ट में F.I.A. ने लिखाया कि तारीख में यानि गुजश्टा F.I.A. जब से बनी है पाकस्तान में उसकी तारीख में इतना खतरना किसम का crime आज तक नहीं सामने आया जो F.I.A. को इतना बड़ा स्कैम investigate करना पड़ा हो जतना ये है बिलकुल अब देखना ये है कि जैसे सेनेटर साब ने पॉइंट आउट किया कि अब जो इस वक मौझूदा जो investigation का जो महकमा है नैब के अंदर क्या उसमें इतनी capacity है कि वो इतने जो है वो एक इंतहाई मुनजम किसम का जो white collar crime है उसकी investigation या उसके पास वो expertise मौझूद है और अगर जब वो investigation करेंगे तो फिर next prosecution का जो है वो phase आएगा तो क्या उनके पास अभी तक हमने जो देखा है कि जो mega corruption cases में जो उनकी कारकरदगी रही है वो इतनी up to the mark नहीं है तो मैं यह समझता हूँ कि नैब को एक तो अपनी investigation टीम को completely overall और update करना पड़ेगा अगर उनके पास मजूदा इतने तजर्वकार लोग नहीं है तो उनको दूसरे महकमों से पुलीस से, FIA से और दूसरे एजल्शी से इमरान खान साब का नारा corruption का खात्मा था, पांच महीने उनकी हुकमत को ओगया उनको तो सबसे पहले आके सारी energy, सारे resources लगा देने चाहिए थे नैब के उपर लेके अब असल में नैब की जो composition है वो तो बजाहिर जो है वो किसी भी government के मरहुने मिनत नहीं है, उनके subordinate नहीं है, लेकिन हाँ, एक बात जरूर है कि चेहर में नैब जो है, वो सलाना एक report सदर मुमलिकत को जरूर पेश करते हैं, तो वो थोड़ा सा नेकसर सदर मुमलिकत का जरूर बीच में आ जाता है, क्योंकि वो अगर किसी के सामने answerable हैं, या किसी को apprise करने के का पाबंद है, तो वो प्रेजिएंट वाक्ष्णाद है, लेकिन होगोमत सर्फ funds दे सकती है, resources दे सकती है, हाँ, मैं ये कहता हूँ, कि ये हमारे जो अभी advisor to the special assistant to the prime minister, शादाक अ लेकिन उनको logistically जैसे investigation है, prosecution है, उसमें बेहतरी लाने के लिए उनको facilitate करना चाहिए, और दुसी चीज़े है, कुछ चीज़ें आउट source भी करने चाहिए नैप को, अगर उनके पास अपनी capacity नहीं है, तो नैप का अपना कानून कहता है, जैसे इसी J.I.T. ने फैसल सदीकी सा अब को lawyer, अबी हायर कियाया सुप्रीम को, एक breaks, टू पर जाते हैं, बेकिस से बापसे हम प सरा अनवर के साहँ साहmin होंगा, आसिफली जहर्दारी साहब अब नैब में पेश होंगे।, लेकिन आसिफली जहर्दारी साहब नैब के बारे में क्या कुछ कह चुछ चुके हैं वो ज़रा बेग साब और आपके सामदे रखते हैं और फिर आप फिर बेग साब से जरा पुछेंगे यह नयाब अब जरदारी साब के साथ करेगी क्या ब्रेक के बाद कुछ शाम देद साथ को लग रहा है कि यह जो मौझूदा निजाम है इससे किसी एक आद को तो सजा हो सकती है लेकिन जो जो एक करप माफिया एक पूरी टियर है करप्शन की उसको सजा नहीं हो सकती है तो 11 दिसंबर को गुजश्टा बरस सेनेटर रन और बेक साब हमारे शो में आये थे तो उस वक्त इन्होंने क्या फर्माया था मैं चाहूंगा ज़रा वो भी बेक साब को भी याद करवाते हैं और आप लोगों को भी दिखाते हैं कि बेक साब के जो कंसेंसिस जो उनके थाट प्रोसेस की जो कॉंटिनूटी है वो क्या पाकिस्तान के अकाउंटबिलिटी का एक प्रोसेस हो और रूथलस अकाउंटबिलिटी हो इर्रिस्पेक्टिव विचेवर पुलिटिकल पार्टी ही और शी बिलॉंग सो रिक्वेस्ट मेरी यह है कोर्ट से नैप से के जो कुछ भी है यह केसिस लंबे नही होने चाहिए य यह वार फुटिंग पे होने चाहिए सुप्रीम कॉर्ट डिरेक्टिव दे नैप चेर्में डिरेक्टिव दे यह वार फुटिंग पे चॉबीज गंटे फैसला करें आप इस तरीके से लिंगर-on करेंगे तो कोई सेंसली बनेगा इसमें एक्यूस्ट गेट्स सुप्रीम कॉर्ट डिरेक्टिव दे वार फुटिंग पे फैसले होने चाहिए यह तो महीनों और सालों और दिहाईयों पर बात जा रही है मैं आपको फिर कह रहा हूं कि यह काम ऐसे नहीं होंगे देखें मैं आपको एक चीज़ बताओं मैं अगर आप शाम की खबरें सुनें नौ बज़े की या च्छे बज़े की जो में बॉलिटन्स आती हैं यकीन करें के पहले दस मिनिट सारे करॉप्शन के केसें उसके बाद आप जो आते हैं रेप केसे आते हैं कि उसने रेप किया फलाना फिर आते हैं किड्नैप फॉर रैंसम आप मुझे बताएं यहां डिप्लोमेटिक कोर बैठी है इसलाम अबाद में वो क्या मेसेज़िस भेज़ती होगी अपने कैपिटल्स को कि इस मुल्क के अंदर कोई एक अपनी कंट्री को यह लिखेगा के जी पाकिस्तान इससेफ प्लेस फॉर इंवेस्समेंट को लोग तो यहां परिशान है यार फॉर गाड़ सेक विका काइद आजम साब भी विचारे तरफ रहे होंगे के यह मेरा पाकिस्तान है जो हो रहा है सर कुछ नहीं होना यहां पे आई मेंटेन यू नीड़ अ मैड मैन तो रन दिस कंट्री मुल्क होगा तो हम हैं आप तो मैकिवेलियन थे री सर्थ देखें नहीं सत्ता में मुझे यह बताईए कि कौन सा एक हाई प्रोफाइल बंदा डेथ पे गया है या उसको कैद हुई है करॉप्शन नहीं नेमी वन नहीं हैं आप प्रोफाइल वापस री रूलिंग होती रही कोड यह जेलों में जाएं वो बिचारे छोटे छोटे घरीब लोग वो जेलों में रगड़रें मुझे आप यह बताएं बढ़ी कभी जाता है जेल और जाता भी है तो सब लवाजमात के साथ और फिर चलो जी ए एक महीने में जेल से बार है जब जेल से निकलते हैं यह करते हैं देखें Victory So it's a pathetic situation you need a madman to run this country Imran Khan is not a madman देखें, democracy is not the aal I'm sorry to say I mean I've been Musharraf hater you know that but I've come to this conclusion that dictators messed it up क्योंकि डिक्टेटर बना चाहे डेमोक्राइट, वहाँ पे उन्होंने गल्ती की, डिक्टेटर्स की पहले दो साल जो थे, ऐयूब खान के ले ले लें, जियाओ लक के ले लें, या परवेज मुशरफ साब के ले लें, दे वा गुड पीरियड, दोस टू टू यर्ज, जहां इन्होंने कॉंप्रोमाइज पॉलिटीशन को उन्होंने पठड़ी चेंज करवा दी, और पठड़ी ऐसी चेंज कराई, जलीलों के सब डिक्टेटर्स गें, और खुद उनको वापस ले कर आगए, ठीक है ना, सो बेस्ट यह है कि अगर कोई डिक्टेटर आता है, ये शु जाएगी शुद आगए, ये मेरा विव है, आपको बिल्कु टी, डॉक्रर असनर अस्करी रिजवी साहब, आसिफ अली जरदारी साहब ने चेर्मन नाब आप जो नाब आसिफ अली जरदारी साहब को दो महीने तक इन्वेस्टिगेट करेगा, पर रेफरेंस फाइल करेग कभी इन मेंसे किसी को किरना पड़े दोबारा. आप चेर्मन नाब को त्रेट तो नह कर रहे हैं। करेंगा सर्थ. देखे जरदारी साब का तो ये एक पोलिटिकल स्टाइल है कि जब भी उन पे प्रेशर बिल्ड होता है तो फिर वो उसी तरह का उससे बड़ा काउंटर ओफेंसिव जो है वो करते हैं हमने माजी में भी देखा है अब भी जब से जे आई टी की रिपोर्ट आ विल के आदमी हैं उसकी दो वजवात होती हैं इस किसम के बेयानात की पहली वज़ा तो ये है कि वो तमाम इशू को पुलिटिसाइज करना चाहते हैं और ये मामले को उनकी विक्टमाइजेशन के तौर पे प्रोजेक्ट करते हैं यही काम पीमलन ने किया था यही काम उसके अंदर कंसॉलिडेशन बढ़ती है जब वो देखते हैं कि जरदारी साहब स्टैंड ले रहे हैं जरदारी साहब हाकम वक्त के साथ भी प्राइम मिनिस्टर के साथ भी और नैब के साथ भी इंडिरेक्ली फौज के साथ भी सक्त बेयानात देते हैं तो ये एक लीजिये के पॉलिटिक्स ऑफ करप्शन मैनेजमेंट क्या है किस तरीके से जब आप पे लगता है और सियासत दानों पे और जो लोग बड़े बड़े आफिसे में होल्ड करते हैं वहां उनके खिलाफ अकाउंटिबिलिटी हर मुल्क में ड्वेल्पिंग कंट्री में बड अगर आप तेजी की बात करेंगे तो एक ड्यू प्रॉसस ऑफ लॉग को भी मेंटेन करना जरूरी है जो के पाकिस्तान की सिस्टम की एक हैसियत है तो उसकी वज़ा से एक बैलन्स किस तरह क्रियेट करेंगे और पॉलिटिकल फोर्सिस का एडिशूड यही होता है कि पुल पर दमाद है उन्हें क्या फर्माइए जड़ा यह सुनें पर शाहर अवर्स आप से कमेट लेट है जिसने अपनी मन्सल कुद ही तैक की हो उसको क्यूं डराते हो वो बेवकूफों वो जाहिलों पुल नहीं डिरेगा तुमारे तुमारे यह अटकंडों से तुम एक नहीं पचास पचास केसे को मूँ दिया है इसे कोई फरक नी पड़ता शाह साब आप एक छोड़ के पचास बना ले पांच सो बना ले जड़ारी साथ तो नडर हैं बेखाफ बेलाग क्यादत है देखे बाती है कि वो जो बात कर रहे हैं वो उसमें काफी सदाकत मुझूद है कि उन के उपर कह रहे हैं उनको इतना कॉंफिडेंस है दूसरा ये भी है कि वो चूंके एक प्रिटिकल प्राइटी के कोच एर मैन है बलके ऑल इन आल वही है उन्होंने अपनी फॉलोर्शिप जो है उसको भी इंट्रेक्ट रखना है और उसमें उनको कॉंफिडेंस देना कि कल कर मारे साथ ऐसा हो गया तो ये एक नॉर्मल रूटीन की बात होगी और ये प्रिटिकल विक्टिमाईजिशन है और सब कुछ है इसमें मैं एक जो एक दिल्शास पहली जो मैं आपके साथ डिसकास करना चाहता हूँ है कि ये पूरा जो केस है ये जारी अकाउंट्स का और जाए टी और सारा ये वो इसमें वजुदा जो हकूमत है इसका कोई अमल दखल नहीं है ये एक इनक्वाईरी दोजार पंद्रह से स्टार्ट थी जिसमें तेजी सुप्रीम कोर्ट की इंटर्वेंशन से आई आज वो जो है नैब में वो केस चला गया लेकिन इसमें हकूमत ने खामखा अपनी टांग अडा दी है और अपने आप को कंट्रोवर्शल कर दिया है और अब जो अपूजिशन की तोपों का रुख जो है वो इस केस की वजए से और वी पी पी की क्यादत और वो अब इनकी तरफ हो गया है जो इन्होंने खुद अपनी तरफ वोड़ दि था सुप्रीम कोर्ट ने उसमें तेजी लाई और अभी भी नायब ने करना है और नायब हमारे मातायत अदारा नहीं है साइए अब उसमें उनके वुजराँ जब GIT की रिपोर्ट आई, जब वो अभी पब्लिश ही नहीं हुई, सुप्रीम कोर्ट ने उस पर कोई एक्शन नहीं लिया, तो उन्होंने दो घेंटे की एक प्रेस कांफरेंस करके, वो पूरे केस को जो है, उसकी इंडिक्ट्मेंट भी कर दी, उनको सजायां भी लिवादी और उसको पूलिटिसाइस कर दी, तो वैसा बैसे क्या थो हूँ कि इसको है, वो उसको हकुमत को इश्तनाफ करना चाहिए, किंग आपॉजीशन को जवा ना कि अनप मुझा पर पैस कि रख जवाज है आंपर से बी जवाज के पास किया है वह जवाज वहाज वह पर चाने में है नइकिन जवाज है बेख से बाद करते है ब्रेक के बाद खुशामदेद बात हो रही थी ब्रेक से पहले के आपोजिशन के पास जो जवाज है कि ये शायद येकतरफा एतसाब हो रहा है ये जवाज किसी है तक हुकूमत फराम करती है नफीसा शाह साहिबा ने आज केस सुपीम कोट के फैसले पर जो रियक्शन दिया है वो जड़ा सुनिए इस वक्त में दो पाकिस्तान है एक पाकिस्तान वो है जहां पीपल्स पार्टी की कियादत को नाश्टों के उपर और लांडरी और ब्रेक्फस्ट के बेसिस पर सोला सोला रेफरेंसिस की रेकमेंडेशन दी जाती है जियाइटी की तरफ से और दूसरा पाकिस्तान है जहां अंडिकलेट प्रॉपर्टी जाहिर हो जाती है लेकिन उनको एन आरो मिल जाता है एफ आये इतनी फुर्ती दिखाती है और छे माँ में एक केस पर जायटी भी बन जाती है चारान भी सबमिट होता है लाइट जी शाह खावर साब वोई बात जो आप फर्मारे थे कि अब इस तास्र को कि ये दो ने एक पाकिस्तान है ये तास्र भी तो हकूमत ने जायल करना है और ये तास्र पॉजिटिव तास्र हकूमत ने पैदा करना है बिलकुल मैं जैसे पहले बात कर रहा तो वक्फे से पहले पर ये मैं समझता हूं कि नाकब दंदेशी है ये कि आप देखें गौर्मन्मेंट का जो काम होता है उसका काम होता है कि वो पॉलिटिकल माहौल नॉर्मलाइज रखे और कम से कम ऐसे उनकी तरफ से एक्दामात हो जिसे कि एक स्यासी माहौल खराब हो की वज़ाई ये है कि ट्रेयरी बेंचेज ने पार्लिमेंट के अंदर कानून साजी करनी होती है उनको बहुत सारी चीजों में आपोजिशन को ऑन बोर्ड लेना पड़ता है और ये मामला चलता रहता है सेनेटर अनबर बेग पार्लिम तो उसे जो प्रिटिकल लोग हैं जैसे बीपीपी है वो उनका बहुत बड़ा स्टेक इनवाल है इस वक्त इस के हवाले से तो आटोमेटिकली जब आपने उनको मौका दिया तो वो अपनी मखालफत का जितनी भी जो है वो असलेहा और तोफें जो हैं वो उनने हकूमत की कर दी हैं और एक खाम खाएक ऐसे महौल क्रिएट हो गया और उसमें कुछ लोग इससे इंफ्लिएंस भी होते हैं वो इसलिए होते हैं कि जब देखते हैं कि यह इस तरह की बातें हकूमत की तरफ से हो रही हैं और शाय है और शायद एक प्रिटिकल पार्टी या दो should behave very maturely. उनको अपने आपको ये रखना चाहिए कि ये जितने भी केसे अभी तक चल रहे हैं, चाहे इतसाब में चल रहे हैं, चाहे ये मौजूदा केस है, ये पहले से ये उसकी इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट हुई भी थी और अभी वो अपने मंतक की अंजाब तक पहुश रहें, तो वो अपने आपको इन सारे प्रॉसेस से उपर रखें और अपनी तवजह जो है, वो अपने जो उनका मनशूर है, उसके उपर एकॉनमी को बेतर करने के लिए और बाकी चीज़ों पर लगाएं, और जो हमारे एंटी क्रॉप्शन के एदारें हैं, बस्तान नैब है, या हमारे प्रोविंशल एंटी क्रॉप्शन के जो इस्टेबिश्मेंट्स हैं, उनको लोजिस्टिकली आप उनको इमपावर करें, उनमें अच्छे लोग लेके आएं, उनके साथ बैटके, उनको इमन रिसोर्स एप्रॉव करें, ताके वो ऐसी एक्सपर्टीज लेके आएं, और इतना उनको ये सपोर्ट करें, और लेकिन अपने आपको उनकी जो ये तास्वर ना हो कि वो उनके मामलात में इंटर्फेरज कर रहे हैं, राइट, अनवर बेक साब, पिछले बारा सालों में ये पहला विज़िट था, अबू धाबी की क्राउन प्रिंस, शेख अनवर बहुत ही अच्छे थे, पीछे डेंट ट्वेंट भी पढ़ें, अब आइम शूर ये आट राइंग टू रिपेर इट, बट मुझे जो हैरानगी हुई, कि देखें, हम जाके साओधी अरेबिया से, यूएई से, और मुलकों से, खास तोर पे जी सी सी कंट्री से, हम ट्रेट क्या करें, कि पाकिस्तान से, पाकिस्तानी वर्क फॉर्स जी सी सी जाता है, और वहां से सत्रा बिलियन डॉलर, खाली जी सी सी कंट्री से, रेमिट होता है पाकिस्तान, और यूएई से, पाकिस्तानी जो हम आपे हैं, वो कोई तक्रीबं तीन बिलियन डॉलर साल का remit करते हैं. सिर्फ UAE सी. सिर्फ UAE सी. और साओधी अरेबिया से साड़े चार बिलियन आता था. तो ये सब मिला मुलू के सतरा बिलियन बनता था. बट UAE was the second largest country जहां से home remittance जाती थी. मुझे दुख इस बात का हुआ है कि यो जो joint communicate जो कल issue हुआ है after the visit उसमें कोई manpower की जरूर जिकर ही नहीं है कि ये बात की है नहीं की है जो बहुत बड़ा component हो सकता था और मुझे है और होती है I'm sorry to say हम शाह महमूद साब हमारे दोस्त भी हैं. अभी पीछे एक delegation आया UAE से दुबाई से खास तोर पे एक minister लेके आया और उसमें छे साथ टॉप CEO थे और उस CEO के अंदर एक CEO था AMAR का AMAR is the largest construction company owned by the ruler of Dubai और वो बहुत construction कर रही है वहां पे और उनकी बहुत manpower की खपत है अब जो मैंने foreign office की press release देखी after the meeting शाह साब उनको कह रहें कह रहें कि आप Pakistan से vegetable और mangos मंगाएं ज्यादा अबे for God's sake यार वो एक दो million की आने प्लाइड हो बेजो आपको यह नहीं पता कि आपका bilateral trade उनके साथ क्या है आप mangos और vegetables की बात कर रहें manpower की आप बात नहीं करते तो मुझे समझ में नहीं आता कि यह किस तरीके से यह हमारी economy साही होगी देखें exports आपकी 20 billion है वो कम होती चली जाएगी उसको time लगेगा build up होने में manpower है immediate gain है immediate home remittances है और अगर इस पर यह काम नहीं किया इन्होंने देखें मैं आपके चीज़ बता हूँ इस 2015 में यह official figures हैं तीन लाग 26,000 बंदा गया था यह मैं UAE की बात कर रहा हूं पंदरा में 16 में कम हो गया दो लाग 95,000 गए सत्रा में 275 गए यह कम होते जा रहे हैं और इस साल एक लाग 90,000 गए अठारा नहीं अठारा में एक महिने की figure नहीं आई है जो गालिबन मेरा 67,000 लोग कम जाएंगे साओधी अरेबिया की में figure बता हूं this is very important साओधी अरेबिया की figure 2015 में 5,22,000 था, 16 में 4,62,000, 17 में 1,43,000 यानि आप अंदाजा करें कितना dip हुआ है और यह 2017 में 88,000 only for God's sake क्या कर के आ रहे हैं मेरा ख्याल है इमरान खान को प्राइम मिनिस्टर साब को इस पे तवज्ज़ देनी चाहिए this is the only way of hope to get out of this IMF clutches और यह जितने loan की repayments आपने करनी है मैं आपको यह भी बात बताओं यह मैं 10 साल से इसके पीछे लगावा हूँ ना people's party government ने कुछ किया ना noon league ने किया और अब आई होप इनकी समझ में कुछ बात आए और इसको seriously ले लॉक्साब आपसे last comment shortly sir प्राइम मिनिस्टर के भी दौरे हो चुके हैं बाहर साथ दौरे हो चुके हैं और यह पहला गहर मुलकी दौरा किसी सरबरा का वो भी अब हुआ इसी अगले दो महिनों में महातिर मुहमद भी आ रहे हैं मुहमद बिन सल्मान भी आ रहे हैं का जा या किसी का यहां पे आना जो issues बेग साब ने जिस तरह के highlight कि अगर इन पे बात नहीं होगी तो यह तो फिर आनिया जानिया रहेंगी को फाइदा नहीं होगा देखें यह बात एहम होती है कि जब कोई बाहर से डेलिकेशन बड़ा भी एड़ ओधी गॉर्मेंट एड़ इस्टेट आता है या आप के हां से सीनिर लोग फॉर्म मिनिस्टर या प्राम मिनिस्टर जाते हैं तो आपको उस कंट्री के हवाले से स्पेसिफिक issues को समझना च चाहिए के फुला कंट्री के साथ क्या issues हैं हमारे और क्या चीजें हैं जो हम दे सकते हैं क्या चीजें हम उनको ले सकते हैं जहां तक मैंन पावर का तालुक है बिलकुल बेग साब की बात दुरूस्त है कि पिछले चंद सालों में यह पाकिस्तानियों की जाने की रिफ्ता कम हुई है और अच्छे खासे लोग वहां से एजेक्ट होके वापिस भी आएं हैं अब नई हकुमत ने पिछले एक दो मेहने में सिर्फ कतर से कुछ अरेंजमेंट किये हैं कतर ने कुछ उम्मीद दिलाई है लेकिन साथी एरेपिया या यूएई के साथ इस सिल्सले में को वो एक तरह का एक ब्रीधिंग स्पेस क्रियेट करते हैं आपकी एकॉनमी के लिए और फिर डिपेंड करता है आपके जो लोग एकॉनमी को डील करते हैं कि उस ब्रीधिंग स्पेस को इस्तमाल करके किस तरह आपकी एकॉनमी डुमेस्टिक सोर्सिस पे खड़ी होगी इस व economy का basis बहुत कमजोर था और आज भी economy का basis कमजोर है जब तक हम यह रिकनाइज नहीं करेंगे के अंदरूनी basis हो हम अपनी economy को बेहतर नहीं कर सकेंगे जहांत का सवाल है उन्होंने खाली अपना यहां पे एक office खोला है और वो यह अपना यहां पे एक office खोला है और वो that is not an employment office अच्छा जॉब्सक्राइश और दूसरी बात लास्ली जर्मानी यूके जपैन ने इंट्रिस्ट शो किया मैन पार के लिए वीजा वीजा office नहीं है व करेंगा अब्दीवी कि सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताके कोई खबर रहना जाए